हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए practice set नंबर 13, 1 से 12 तक ऑलरेडी अपलोडेड है। अगर आप नहीं देखें तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। साथ ही साथ प्लेलिस्ट में बहुत सारे प्रैक्टिस सेट्स अवेलेबल हैं और सबका अलग अलग फोल्डर बना दिया गया है, तो आप जाके वहाँ से देख सकते हैं। तो आइए अब बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो वन से लेकर ट्वेंटी टू तक मैथ्स रीजनिंग का क्वेश्चन है, उसका सॉल्यूशन मैं pdf फॉर्म में दे दिया हूँ। अगर आप लोगों को इस टेस्ट सीरीज का pdf चाहिए तो आप दिए गए लिंक से ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप, और वहां आपको सारे pdf मिल जाएंगे। तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो ये कह रहा है, निम्नलिखित नेताओं में से कौन सा दल कौन निम्नलिखित नेताओं में से कौन दल रहित लोकतंत्र की अवधारणा से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number B, Jayaprakash Narayan. Jayaprakash Narayan की अगर बात करते हैं तो इन्होंने जेपी आंदोलन बिहार के माध्यम से भारत में दल रहित लोकतंत्र की अवधारणा का ठोस एवं सक्रिय रूप प्रदान किया था। इनको लोकनायक के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है लोकसभा के अध्यक्ष को कैसे हटाया जाता है। तो लोकसभा के अध्यक्ष की अगर हटाने की अगर हम बात करते हैं तो लोकसभा के तत्कालीन सदस्यों के विशेष बहुमत से पारित संकल्प के द्वारा हटाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। लेकिन ध्यान रहे कि इस प्रक्रिया पर विचार करने या चर्चा करने के लिए कम से कम 50 सदस्यों का समर्थन होना अनिवार्य है। अगर हम बात करते हैं लोकसभा की, तो लोकसभा की संरचना है अनुच्छेद 81 में, और अनुच्छेद 93 के तहत लोकसभा जो है वो स्वयं ही अपने सदस्यों में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष चुनती है। अध्यक्ष जो होगा वो उपाध्यक्ष को और उपाध्यक्ष जो होगा वो अध्यक्ष को अपना त्याग पत्र देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है नीति निदेशक तत्व को निम्नलिखित में से किसने लक्ष्य एवं आकांक्षाओं की घोषणा पत्र कहा और इन्हें धार्मिक उद्देश्य धार्मिक उपदेश बताया था? तो ये कहा गया था केसी वेयर के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगर हम बात करते हैं केटी शाह की, तो केटी शाह से याद रखिएगा इन्होंने नीति निदेशक तत्व के बारे में कहा था कि यह एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा की जाएगी। नीति निदेशक तत्व की बात करते हैं तो आपको याद होना चाहिए भाग चार आयरलैंड के संविधान से और अनुच्छेद 36 से इक्यावन में इसका वर्णन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, ये सुमेलित करने के लिए कह रहा है। अगर हम बात करते हैं अनुच्छेद 40 की, तो अनुच्छेद 40 मैच करेगा ग्राम पंचायतों के संगठन से। अनुच्छेद 44 की बात करते हैं तो समान नागरिक संहिता के साथ मैच करेगा। अनुच्छेद 48 की बात करते हैं तो कृषि एवं पशुपालन संबंधी, और अनुच्छेद उनचास राष्ट्रीय स्मारक संबंधी प्रावधान से मैच करेगा। यहाँ से ये सब जो है वो नीति निदेशक तत्व का है। अनुच्छेद 36 से इक्यावन के बीचों के अनुच्छेद हैं ये। यहाँ से एक अनुच्छेद याद रखिएगा जो बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन से पूछा गया है, वो है 48 का क। ठीक है, ये पर्यावरण से संबंधित है और ये 48 के क में कहा गया है पर्यावरण का संरक्षण तथा संवर्धन और वन्य एवं वन्य जीवों की रक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Question number 27, question number 27 कह रहा है निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा शहरी स्थानीय शासन को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, चौहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा। चौहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ उन्नीस सौ बानवे में और इसी के द्वारा शहरी स्थानीय निकाय को संवैधानिक दर्जा प्राप्त किया गया है और इसके द्वारा संविधान के भाग में भाग नौ क को शामिल किया गया था और बारहवीं अनुसूची जोड़ा गया था। अगर हम और ऑप्शंस की बात करते हैं तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन से याद रखिएगा, इसके अंतर्गत संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई और इसमें पंचायती राज संबंधी प्रावधानों को सम्मिलित किया गया है। अगर हम बात करते हैं छिहत्तरवां संविधान संशोधन की तो ये हुआ है उन्नीस सौ चौरानवे में और इस संविधान संशोधन के तहत नौवीं अनुसूची में संशोधन किया गया था। अगर हम बात करते हैं 92 संविधान संशोधन की तो ये हुआ था 2003 में और इस संविधान संशोधन के तहत संविधान की आठवीं सूची में बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली भाषाओं का समावेश किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा लोक नाटक बिहार में प्रचलित नहीं है? तो देखिए जट जाटिन है ही, समा चेकवा है, डोमकच भी है, तमाशा नहीं है, क्योंकि तमाशा जो लोक नृत्य है वो महाराष्ट्र से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है यदि कोई व्यक्ति संसद के दोनों सदनों में चुन लिया जाता है तो उसे कितने दिनों के भीतर यह बताना होगा कि उसे किस सदन में रहना है या नहीं? तो उसे 10 दिनों के भीतर यह बताना होगा कि उसे किस सदन में रहना है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 10 दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन नंबर 30 कह रहा है भारतीय संविधान के निम्न में से कौन संघात्मक गुण विद्यमान है? तो संविधान सर्वोच्च है, बिल्कुल, संघ और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन है, ये भी है, और न्यायपालिका की स्वतंत्रता है, तो ये भी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 1, 2 और 3। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 31। क्वेश्चन नंबर 31 कह रहा है संसद में केंद्रीय बजट की तैयारी और प्रस्तुति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा विभाग उत्तरदायी है? तो देखिए बजट की जहां तक अगर हम लोग बात करते हैं तो वित्त मंत्रालय में आर्थिक मामलों के विभाग जो होता है वो बजट प्रभाव, वो बजट निर्माण के लिए जिम्मेदार होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आर्थिक मामलों के विभाग। अगर हम बात करते हैं बजट 2020-21 की तो यहाँ से एक चीज़ याद रखिएगा कि जो 2020-21 का बजट था उसका जो थीम था वो था ease of living. Next question है क्वेश्चन नंबर 32। क्वेश्चन नंबर 32 कह रहा है जीडीपी के अनुसार भारत की विश्व अर्थव्यवस्था में कौन सा स्थान है? तो देखिए बात करते हैं जीडीपी। जीडीपी का मतलब होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, हिंदी में इसको हम लोग कहते हैं सकल घरेलू उत्पाद। ये होता क्या है? तो किसी देश की घरेलू सीमा के भीतर स्थित निवासी उत्पादक तथा गैर निवासी उत्पादक इकाइयों द्वारा एक वर्ष में उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं का अंतिम मौद्रिक मूल्य जो होता है वही सकल घरेलू उत्पाद कहलाता है।
ये देखिए, ये रिसेंटली हमेशा चेंज हो जाता रहता है। अभी कोरोना के कारण भी जीडीपी बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे हुआ है, तो ये रिसेंटली का आंकड़ा याद करके रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 33। क्वेश्चन नंबर 33 कह रहा है निम्न में से कौन सी पंचवर्षीय योजना जो है वो डी आर गाडगिल मॉडल पर आधारित है। तो डी आर गाडगिल मॉडल की अगर बात करते हैं तो इस पर चतुर्थ पंचवर्षीय योजना आधारित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चतुर्थ पंचवर्षीय योजना। चतुर्थ पंचवर्षीय योजना की अगर हम लोग टर्नओवर देखते हैं तो वो था 1969 से लेकर 74 तक। अगर हम लोग बात करते हैं चतुर्थ पंचवर्षीय योजना के प्रमुख उद्देश्य या मुख्य उद्देश्य उसका क्या था, तो वो था भारतीय अर्थव्यवस्था में अस्थिरता के साथ आर्थिक विकास तथा आत्मनिर्भरता की अधिकाधिक प्राप्ति। अगर हम बात करते हैं और ऑप्शंस की, मतलब तृतीय पंचवर्षीय योजना की, तब उसका टेन्योर था उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ छियासठ और इसका उद्देश्य था अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर बनाना तथा स्वतः स्फूर्त अवस्था में पहुंचाना। अगर हम बात करते हैं द्वितीय पंचवर्षीय योजना का, तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना था उन्नीस सौ छप्पन से लेकर उन्नीस सौ इकसठ और ये पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित था और इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो था समाजवादी समाज की स्थापना करना। अगर हम बात सातवीं पंचवर्षीय योजना की करते हैं तो सातवीं पंचवर्षीय योजना से याद रखिएगा उन्नीस सौ पचासी से लेकर उन्नीस सौ नब्बे और इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो था समग्र रूप से उत्पादकता को बढ़ाना और रोजगार के अधिक अवसर जुटाना। एक चीज़ और याद रखिएगा सातवीं पंचवर्षीय योजना से कि इसी योजना में भोजन, काम और उत्पादन का नारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 34। क्वेश्चन नंबर 34 कह रहा है दुर्गापुर इस्पात संयंत्र किस देश की सहायता से स्थापित किया गया था? तो ये ब्रिटेन की सहायता से किया गया। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगर हम बात करते हैं जर्मनी की, तो जर्मनी से याद रखिएगा राउरकेला जो उड़ीसा में है वो जर्मनी की सहायता से, और रसिया जो उस समय सोवियत संघ हुआ करता था तो सोवियत संघ से याद रखिएगा भिलाई छत्तीसगढ़ और बोकारो झारखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35, भारत में नाबार्ड पूर्ण वित्त प्रदान नहीं करता है, तो ये निर्यात आयात बैंक को यानी एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक को नहीं करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नाबार्ड से याद रखिएगा, नाबार्ड का फुल फॉर्म होता है National Bank for Agriculture and Rural Development. इसकी स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बेरासी को किया गया था। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके जो अभी तत्कालीन चेयरपर्सन है उनका नाम है गोविंद रजलू चिंटाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 36, फिर लोडी रोग निम्न में से किस फसल में पाया जाता है? तो यह एक विषाणु जनित रोग है जो कि तिल में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37। क्वेश्चन नंबर 37 कह रहा है निम्न में से कौन यूकैरियोटिक कोशिका के संबंध में सही नहीं है? तो यह सेलुलोज की बनी होती है, सही है। इसमें 80 प्रकार के राइबोसोम उपस्थित होते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। इसमें केंद्रक अनुपस्थित होता है, ये गलत है, क्योंकि इसमें जो केंद्रक हो गया, mitochondria, endoplasmic reticulum, Golgi apparatus, ये सब क्या होता है, सब प्रेजेंट होता है। प्रकाश संश्लेषण का क्रिया क्लोरोप्लास्ट में होता है, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
यहाँ से एक चीज़ और याद रखिएगा कि जो यूकैरियोटिक कोशिका होती है इसमें जो श्वसन होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 38, निम्नलिखित कथनों पर विचार करने कह रहा है। कार्य का मात्रक जूल है, ये सही है। शक्ति का मात्रक वाट है, ये भी सही है। ऊर्जा का मात्रक न्यूटन है, ये गलत है, क्योंकि ऊर्जा का मात्रक वही होता है जो कार्य का मात्रक होता है, तो यानी ऊर्जा का मात्रक भी जूल होता है। तो पूछ रहा कौन सही नहीं है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केवल तीन सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 39 कह रहा है लालटेन की बत्ती से केरोसिन तेल किसके ऊपर ऊपर उठता है, तो ये केशिका तत्व के कारण होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बत्ती में कोशिका क्रिया। देखिए केस नली में द्रव के ऊपर चढ़ने अथवा नीचे उतरने की जो घटना होती है उसी को हम लोग केशिका तत्व कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 कह रहा है निम्न में से कौन रुधिर यानी ब्लड के कार्य नहीं है। तो अगर हम बात करते हैं ऑक्सीजन का परिवहन है, भोजन पदार्थों का परिवहन है, हार्मोन्स परिवहन है, जल असंतुलन नहीं है, क्योंकि अगर हम लोग बात करते हैं तो ये जल संतुलन बनाए रखने के लिए होता है, यहाँ असंतुलन लिखा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ब्लड से याद रखिएगा जो मानव रक्त होता है वो मानव शरीर में जो रक्त की मात्रा होती है वो शरीर के भार का लगभग सात परसेंट होता है। रक्त जो है वो एक क्षारीय विलयन है और इसका पीएच मान 7.4 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है ब्रोंकाइटिस रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है। तो ये ब्रोंकाइटिस हो गया, निमोनिया, टीबी, ये सब जो होगा वो फेफड़ा को प्रभावित करने वाले रोग है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, फेफड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है लकड़ी के पौधे में कैम्बियम की गतिविधियों को बढ़ाने वाला प्लांट हार्मोन का नाम बताइए। तो वो प्लांट हार्मोन जो कि कैम्बियम की गतिविधि को बढ़ाता है वो है जिब्रेलिन्स। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जिब्रेलिन। अगर हम लोग बात करते हैं तो ये पौधे का हार्मोन है जो विभिन्न विकास प्रक्रियाओं को विनियमित करता है। अगर हम बात करते हैं जिब्रेलिन्स की तो इसकी खोज एक जापानी वैज्ञानिक कुरोसावा के द्वारा 1926 ईस्वी में की गई थी और यह बौने पौधे को लंबे करने और फूल बनने में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है पायरस माइलस निम्न में से किसका वैज्ञानिक नाम है। तो ये सेब का वैज्ञानिक नाम है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगर हम बात करते हैं संतरा की तो संतरा का वैज्ञानिक नाम है साइट्रस ऑरेंटिनियम। और अगर हम बात करते हैं अमरूद की तो अमरूद का वैज्ञानिक नाम है पीसीडियम गुआवा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है निम्न में से किसका प्रयोग पॉलिश या पेंट बनाने में किया जाता है। तो रेजिन का प्रयोग किया जाता है बर्निश, पॉलिश, पेंट ये सब बनाने में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, रेजिन।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 45 कि मानव जाति का विकास क्रम क्या है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A. Next question हमारा क्वेश्चन नंबर 46, निम्नांकित में से अपमार्जक यानी डिटर्जेंट कौन है? तो अगर हम बात करते हैं डिटर्जेंट की तो अपमार्जक जो होते हैं वो 10 से अधिक कार्बन परमाणु वाले एलिफेंटिक अल्कोहल और सल्फ्यूरिक अम्ल से बने ईस्टर के सोडियम लवण होते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, sodium lauryl sulphate. Next question है क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है निम्नलिखित में से ध्वनि की चाल न्यूनतम किसमें होगी? तो न्यूनतम अगर देखा जाए तो न्यूनतम यहाँ ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हो जाएगा अल्कोहल में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A alcohol. Next question है क्वेश्चन नंबर 48, परमाणु के नाभिक का आकार होता है। तो परमाणु का नाभिक का आकार होता है ten to the power minus fifteen metre. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D. Question number 49 कह रहा है सीसा संचायक सेल में एनोड एवं कैथोड किसका बना होता है? तो सीसा का ही बना होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 50, ट्रांसफार्मर किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो ट्रांसफार्मर से पहले देख लेते हैं। ट्रांसफार्मर एक ऐसा उपकरण है जिस जो बिना विद्युत नष्ट किए हुए प्रत्यावर्ती धारा के विद्युत वाहक बल शक्ति को बढ़ाता या घटाता है। यह जो है ट्रांसफार्मर मतलब पारस्परिक प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है और यह सिर्फ और सिर्फ अल्टरनेटिंग करंट के लिए यूज किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 51, कह रहा है आधुनिक आवर्त सारणी जो मोस्ले के द्वारा बनाया गया था उसमें कुल वर्गों की संख्या कितनी है? तो मोस्ले ने देखिए इसको बनाया तो था 1913 में और इसमें परमाणु संख्या के बढ़ते क्रम में सजाया गया था। अगर हम बात करते हैं आधुनिक आवर्त सारणी की तो इसमें आवर्त की संख्या 7 होती है और वर्ग की संख्या 9 होती है, लेकिन फिर वर्ग 1 से लेकर वर्ग 7 तक दो उपवर्गों ए और बी में बटे हुए होते हैं। इस प्रकार उपवर्गों सहित कुल वर्गों की जो संख्या होती है वो 18 होती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 18। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52, अयस्क में उपस्थित अशुद्धियों के साथ सुद्रावक संयोग को क्या कहते हैं, कर क्या बनाता है? तो ये क्या बनाता है? ये धातुमल बनाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी धातुमल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है टूथपेस्ट बनाने में किस यौगिक का प्रयोग किया जाता है? तो टूथपेस्ट में हम लोग कैल्शियम फास्फेट का यूज करते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A calcium phosphate. अगर हम बात यहीं पे कैल्शियम कार्बोनेट की करते हैं तो मतलब सी ए सी ओ थ्री की, तो इसे याद रखिएगा इसका प्रयोग जो है वो सीमेंट उद्योग में दीवारों की सफ़ेदी करने के काम आता है। अगर हम बात कैल्शियम कार्बाइड की करते हैं तो ये जल की प्रतिक्रिया से एसिटिलीन गैस उत्पन्न करता है। और अगर हम बात कैल्शियम ऑक्साइड की करते हैं तो इसे याद रखिएगा इसे क्यूक लाइम कहा जाता है और इसका उपयोग शुष्क कारक के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है परम्यूटेड विधि द्वारा किसे दूर किया जाता है? तो जल की अस्थायी कठोरता दूर करने की ये सबसे प्रमुख विधि है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जल की अस्थायी कठोरता। जल की जो अस्थायी कठोरता होती है वो किसके कारण होती है? तो कैल्शियम एवं मैग्नीशियम के क्लोराइड तथा सल्फेट लवण घुले रहने के कारण होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है स्तंभ क और स्तंभ ख को सुमेलित करने के लिए कह रहा है। अगर हम बात करते हैं पाचन तंत्र की तो ये मैच करेगा भोजन के पाचन से। परिसंचरण तंत्र की बात करते हैं तो ये रक्त परिवहन से मैच करेगा। जनन तंत्र की अगर बात करते हैं तो वंश परंपरा को कायम रखने के लिए नए जीवों का जन्म से मैच करेगा। और तंत्रिका तंत्र की बात करते हैं तो शरीर के कार्यों का नियंत्रण से मैच करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है स्वामी विवेकानंद द्वारा वेदांत सोसाइटी का गठन कब किया गया था? तो स्वामी विवेकानंद द्वारा वेदांत सोसाइटी का गठन किया गया था 1896 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 1896। स्वामी विवेकानंद से और चीज़ याद रखिएगा, इन्होंने अठारह सौ सत्तासी में बेलूर मठ की स्थापना और अठारह सौ संतानवे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध 1824-26 में हुआ, इसके उपरांत निम्न में से कौन सी संधि हुई? तो इसके उपरांत याडाबू की संधि हुई थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, option number C, sorry Yandabo की संधि। देखिए यहाँ पे तीन और दो और याद रखिएगा, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो कि सलबाई की संधि हुई थी और प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि मद्रास की संधि हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 58, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के संग्राम में लखनऊ में हुए विद्रोह का नेतृत्व बेगम हजरत महल द्वारा किया गया, लेकिन इसको दबाने वाला अंग्रेज कौन था? देखिए अगर हम लोग बात करते हैं कि लखनऊ में किसके द्वारा दबाया गया था तो वो मेजर कैंपबेल के द्वारा दबाया गया था, दमनकर्ता उसके मेजर कैंपबेल थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B major Campbell. अगर हम लोग बात करते हैं कर्नल नील की, आ, मेजर नील नहीं कर्नल नील था। कर्नल नील की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये इलाहाबाद का दमन करता था और इलाहाबाद के जो भारतीय नायक थे वो थे लियाकत अली। अगर हम बात करते हैं बिसेंट आयर की तो ये बिसेंट आयर जो था वो जगदीशपुर का दमन करता था और जगदीशपुर के नायक थे कुंवर सिंह। अगर हम बात करते हैं निकोलसन की, निकलसन जो था वो मारा गया था दिल्ली में, दिल्ली में दमन करता मारा गया था और दिल्ली के जो भारतीय नायक थे वो थे बहादुर शाह जफर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन बिरसा मुंडा के आदर्श में शामिल नहीं था? तो बिरसा मुंडा के आदर्श की अगर हम लोग बात करते हैं तो आचरण की शुद्धता थी, एक बात भी था, आत्मसुधार भी था, लेकिन अहिंसा नहीं था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है साइमन आयोग को श्वेत कमीशन कहा जाता था, क्यों? क्योंकि उसमें सिर्फ जो सात सदस्यीय आयोग था जॉन साइमन की अध्यक्षता में आया था और वो सातों जो लोग थे वो गोरे लोग थे, इसलिए इसको श्वेत कमीशन कहा जाता है। और इसके गठन का उद्देश्य निम्न में से क्या था? तो इसके गठन का जो उद्देश्य था वो था भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस की समीक्षा करना। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस की समीक्षा हेतु। अगर हम बात करते हैं साइमन आयोग की तो साइमन आयोग का गठन हुआ था 8 नवंबर 1927 को और ये इसका भारत आगमन हुआ था 3 फरवरी 1928 को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 61, भारत में दास प्रथा पर प्रतिबंध लगाने की अनुशंसा कब की गई थी? तो ये किया गया था 1833 ईस्वी के चार्टर अधिनियम द्वारा इसको प्रतिबंधित किया गया था और लॉर्ड एलन बेरलो के द्वारा 1843 ईस्वी में किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 1843। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62 कि भारतीय तिरंगे को सर्वप्रथम किसके द्वारा फहराया गया था? तो सर्वप्रथम जवाहरलाल नेहरू के द्वारा 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को रात के ठीक 12 बजे रावी नदी के तट पर लाहौर में भारतीय तिरंगा फहराया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जवाहरलाल नेहरू। भारतीय तिरंगे से याद रखिएगा जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है उसको संविधान सभा में प्रस्तुत किया गया था हंसा मेहता के द्वारा। और भारत के संविधान सभा ने राष्ट्र ध्वज का जो प्रारूप था उसको 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया था। एक चीज और यहाँ से याद रखिएगा जी, ध्वज की जो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात होता है वो तीन अनुपात दो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 63, गंधार एवं मथुरा कली शैली का विकास किसके शासनकाल में हुआ था? तो देखिए अगर हम लोग बात करते हैं तो कुषाण के शासनकाल में हुआ था, कुषाण शासक था कनिष्क, उसके शासनकाल में हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कनिष्क। अगर हम लोग बात करते हैं कनिष्क की, तो कनिष्क से कुछ और चीज़ें भी याद रखिएगा। कनिष्क ने 78 ईस्वी में एक संवत चलाया था जो शक संवत कहलाता है। और अगर हम बात करते हैं कनिष्क की, तो ये बौद्ध धर्म की चौथी बौद्ध संगति जो हुआ था वो इसी के शासनकाल में कुंडलवन कश्मीर में हुआ था। यह बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का अनुयायी था और इसका एक राजकवि था जिसका नाम था आसब घोष, उसने ही बौद्धों की रामायण बुद्ध चरित की रचना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 64। क्वेश्चन नंबर 64 कह रहा है गांधी जी ने 1932 ईस्वी में उपवास प्रधानता किस लिए किया था? तो ये किए थे उन्होंने रैमजे मैकडोनाल्ड के द्वारा लाए गए सांप्रदायिक सांप्रदायिक अधिनिर्णय के कारण। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगर हम बात करते हैं रैमजे मैकडोनाल्ड की, तो यहाँ से एक चीज़ याद रखिएगा, ये जो जेम्स रैमजे मैकडोनाल्ड था वो तीनों गोलमेज सम्मेलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री यही था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 65। क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है पटना में भवानी मंदिर क्रांतिकारी संस्था की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो ये भूपेंद्र नाथ दत्त के द्वारा किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C Bhupendra Nath Dutt. Question number 66 कह रहा है ऋग्वेद के नौवें मंडल का संबंध किस देवता से है? तो ऋग्वेद के ऋग्वेद के जो नौवें मंडल का संबंध है वो है सोम से, जो कि पेय पदार्थ के देवता माने जाते थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी सोम। यहाँ से एक चीज़ याद रखिएगा ऋग्वेद से कि ऋग्वेद में टोटल 10 मंडल थे, दस सौ अट्ठाईस सूक्त था और दस हज़ार चार सौ बासठ ऋचाएँ थीं, जिसका तीसरा मंडल गायत्री मंत्र से संबंधित है और दसवां मंडल जो है वो चतुष्वर्ण समाज की कल्पना से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 67। क्वेश्चन नंबर 67 कह रहा है सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत प्राप्त लिपि लिखी जाती थी। तो देखिए सिंधु घाटी की सभ्यता की अगर हम लोग लिपि की बात करते हैं तो वो भावचित्रात्मक थी और यह लिपि जो है वो दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी। लेकिन जब जो अभिलेख होता था वो एक से अधिक पंक्तियों का होता था, तो पहली पंक्ति जो थी वो दाईं से बाईं लिखी जाती थी और जो दूसरी पंक्ति थी वो बाईं से दाईं की ओर लिखी जाती थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पहली पंक्ति दाईं से बाईं और दूसरी पंक्ति बाईं से दाईं ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है निम्न में से कौन प्रथम बौद्ध संगति के अध्यक्ष थे? तो प्रथम बौद्ध संगति के अगर अध्यक्ष की हम लोग बात करते हैं तो वो थे महाकश्यप। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी महाकश्यप। देखिए चार बौद्ध संगतियां हुई हैं। प्रथम के अध्यक्ष थे महाकश्यप, दूसरे के अध्यक्ष थे सबाकामी, तीसरे के अध्यक्ष थे मोगलीपुत्र तिस्स और चौथे के वसुमित्र या अश्वघोष। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 69, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए कानपुर नाना साहेब सुमेलित है, इलाहाबाद लियाकत अली सुमेलित है, बरेली मौलवी अहमदुल्ला सुमेलित नहीं है, क्योंकि बरेली में जो भारतीय नायक थे वो उनका नाम था खान बहादुर खां और मौलवी अहमदुल्ला जो थे वो फैजाबाद के नेतृत्व करता थे, और दिल्ली बख्त खान, ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 70। क्वेश्चन नंबर 70 कह रहा है तुर्कान चिहलगानी को समाप्त किसके द्वारा किया गया था? तो देखिए तुर्कान चिहलगानी की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसको समाप्त तो किया गया था बलबन के द्वारा, लेकिन इसको इसका जो गठन था वो 40 गुलाम सरदारों का ये संगठन था जो कि इल्तुतमिश के द्वारा किया गया था। लेकिन यहाँ समाप्त किसके द्वारा पूछ रहा है, तब आंसर हो जाएगा बलबन। बलबन से और चीज़ें याद रखिएगा, इसने राज दरबार में सिजदा एवं पवोस प्रथा की शुरुआत की थी, इसने नौरोज उत्सव भी आरंभ किया था, साथ ही साथ इसने लौह एवं रक्त की नीति का भी पालन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 71। क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है अदीना मस्जिद का निर्माण किस शासक के द्वारा करवाया गया था? तो ये 1373 एडी में पश्चिम बंगाल के मालदा जिले में करवाया गया था और ये बंगाल के दूसरे सल्तनत सिकंदर शाह के समय करवाया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सुल्तान सिकंदर के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 72 कह रहा है बिहार में राजनीतिक पीड़ित दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए 10 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को बिहार में राजनीतिक पीड़ित दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 10 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस। और इसी दिन पटना में एक जुलूस निकाला गया था जिसका नेतृत्व डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है अबुल हसन नामक चित्रकार किस शासक का दरबारी कवि था? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ये जहांगीर का दरबारी कवि शासक का दरबारी चित्रकार था। अगर हम लोग बात करते हैं अबुल हसन की, तो अबुल हसन तो चित्रकार था ही जहांगीर का, साथ ही साथ इसके कुछ और प्रमुख चित्रकार थे आगा राजा, उस्ताद मंसूर, बिशन दास, गोवर्धन, ये सारे जहांगीर के दरबार के प्रमुख चित्रकार थे।
जहांगीर के दरबार से एक चीज़ याद रखिएगा कि जहांगीर ने आगा खां के नेतृत्व में आगरा में एक चित्रणशाला की भी स्थापना की थी। जहांगीर के समय को चित्रकला का स्वर्णकाल भी कहा जाता है। और अबुल हसन से एक चीज़ याद रखिएगा कि अबुल हसन को जहांगीर ने नादिरुज्जमा की उपाधि प्रदान की थी। क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है निम्नलिखित में से किस राज्यों की सीमा बांग्लादेश से मिलती है? तो देखिए अगर हम लोग बात करते हैं बांग्लादेश की तो भारत और बांग्लादेश जो है वो सबसे, भारत अगर किसी देश के साथ सबसे ज़्यादा बाउंड्री शेयर करता है तो वो है बांग्लादेश, जिसके साथ वो चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की बाउंड्री शेयर करता है, जो कि सबसे मैक्सिमम है। और बांग्लादेश जो है वो भारत के पांच राज्यों की सीमा बनाती है। वो पांच राज्य हैं पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। तो इस ऑप्शन की अगर हम लोग बात करते हैं तो इस ऑप यहाँ सब है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी एक, दो और तीन और चार। त्रिपुरा से एक चीज़ याद रखिएगा कि जो बांग्लादेश की सीमा और त्रिपुरा की जो सीमा है, मतलब त्रिपुरा और बांग्लादेश की सीमा को हम लोग जीरो लाइन भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है भारतीय मानक समय रेखा, भारतीय मानक समय रेखा यानी बेरासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर की ये बात कर रहा है और किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? तो यह किससे किससे होकर गुजरती है? यह उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश से होकर गुजरती है, तेलंगाना से होकर नहीं गुजरती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C Telangana. Next question हमारा क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है गोंडवाना क्रम की चट्टानें किसके लिए प्रसिद्ध हैं? तो गोंडवाना क्रम की जो चट्टानें हैं वो कोयला के लिए प्रसिद्ध है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी कोयला। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 27, कौन सी नदी मकर रेखा को दो बार काटती है? तो देखिए अगर मकर रेखा को दो बार काटने के लिए पूछेगा तब आंसर हो जाएगा लिम्पोपो नदी। अगर यही भूमध्य रेखा को दो बार पूछेगा तब हो जाएगा कांगो नदी। तो याद रखिएगा कर्क रेखा, मकर रेखा की अगर बात कर रहा है तब लिम्पोपो और भूमध्य रेखा की बात करेगा तब हो जाएगा कांगो नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 78, पश्चिमी घाट की निम्नांकित पहाड़ियों का उत्तर से दक्षिण का सही क्रम बताइए। तो ये सही क्रम में आप सजाइएगा तो नीलगिरी पहाड़ियाँ हो जाएगी, अन्नामलाई और इलायची पहाड़ियाँ। इलायची पहाड़ियाँ को ही हम लोग कार्डमम की पहाड़ियाँ कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 79। क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है तेल नदी निम्न में से किसकी सहायक नदी है? तो ये जो है वो महानदी की सहायक नदी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी महानदी। महानदी के कुछ और सहायक नदियां के भी नाम याद रखिएगा, जैसे शिवनाथ, मांड, ईब, जोंक। महानदी का जो उद्गम स्थान है वो है मध्य प्रदेश में रायपुर जनपद में सिहावा के निकट। अगर हम और ऑप्शंस की बात करते हैं तो गोदावरी की सहायक नदियां याद रखिएगा, पेनगंगा, बेनगंगा, प्राणहिता, इंद्रावती, मानेर। कावेरी की सहायक नदियां याद रखिएगा, हेमवती, स्वर्णवती, अमरावती, भवानी। यमुना की सहायक नदियां याद रखिएगा, गिरी, चंबल, बेतवा, केन, ये सब यमुना की सहायक नदियां हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है निम्न में से कौन सी झील विवर्तनिक झील है? विवर्तनिक झील वो झील होती है जिनका निर्माण धरातल के उठने और धंसने से होता है। तो कश्मीर का जो बुलर झील है वो इसका एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा बुलर झील। बुलर झील से याद रखिएगा तुलबुल परियोजना इसी पर है और यह भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। अगर हम बात करते हैं चिल्का झील की, तो चिल्का झील से याद रखिएगा ये भारत की सबसे बड़ी तटीय झील है। लोनार झील महाराष्ट्र में है। रूपकुंड झील जो है वो उत्तराखंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81। क्वेश्चन नंबर 81 कह रहा है निम्नलिखित वनों में से भारत में सर्वाधिक बृहद क्षेत्र में कौन वन पाए जाते हैं? तो ये पाया जाता है सर्वाधिक उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। और ये मुख्यतः मध्य गंगा मैदान से लेकर दक्षिण भारत तक विस्तृत है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 82। क्वेश्चन नंबर 82 कह रहा है गाहिर माथा ओलिव रिडले कछुए के प्रजनन के लिए प्रसिद्ध है, यह स्थान किस राज्य में है? तो यह जो है वो उड़ीसा के समुद्री तट के पास है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number B Orissa. Orissa से एक चीज याद रखिएगा, बलराम योजना, जलसाथी कार्यक्रम, कालिया योजना, ये सब उड़ीसा से संबंधित है, जिसमें कालिया योजना को बड़े अच्छे से याद रखिएगा। कालिया योजना बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर twenty eighty three. Question number eighty three कह रहा है टोडा नागपुरी निम्न में से किसकी प्रमुख नस्ल है? तो ये सब भैंस की प्रमुख नस्लें हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C. Next question हमारा क्वेश्चन नंबर 84 कह रहा है किस प्राणी के प्लाज्मा में ब्लड सस्पेंडेड होता अथवा बनता है? तो अगर हम बात करते हैं तो ये बनता है मेढक में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। मेढक की अगर बात करते हैं तो ये एम्फीबिया वर्ग का प्राणी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 85। क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है हेमेटाइट लौह अयस्क का सर्वाधिक भंडार किस राज्य में है? तो हेमेटाइट की अगर बात करते हैं तो इसका सर्वाधिक भंडार जो है वो उड़ीसा में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number B Orissa. Orissa की अगर हम लोग बात करते हैं तो उड़ीसा के आ, आ, हाँ उड़ीसा से भी हम लोगों ने योजनाएं देखी ली है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री का नाम है नवीन पटनायक। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 86 कह रहा है तातीपाका तेल परिशोधन शाला कहाँ स्थित है? तो ये जो है वो आंध्र प्रदेश में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number D Andhra Pradesh. Andhra Pradesh के मुख्यमंत्री का नाम है जगनमोहन रेड्डी और आंध्र प्रदेश के गवर्नर का नाम है विश्वभूषण हरिचंदन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 87। क्वेश्चन नंबर 87 कह रहा है विश्व हाथी दिवस निम्न में से किस तिथि को मनाया जाता है? तो हाथी दिवस उसी दिन मनाया जाता है जिस दिन अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 12 अगस्त। इस ऑप्शन से 29 जून से याद रखिएगा, 29 जून को मनाया जाता है राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 88। क्वेश्चन नंबर 88 कह रहा है निम्न में से कौन सा अभ्यारण्य उड़ीसा राज्य में अवस्थित है? तो सिमलीपाल भी है, भीतरकनिका भी है और नंदनकानन भी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1, 2 और 3 तीनों है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 89। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ स्थित है? मतलब यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम की ये बात कर रहा है। तो इसका जो मुख्यालय है वो न्यूयॉर्क में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी न्यूयॉर्क। और इसकी स्थापना हुई थी 22 नवंबर 1965 को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 90। क्वेश्चन नंबर 90 कह रहा है टी शब्द किस खेल से संबंधित है? तो टी होता क्या है, ये पहले तो है गोल्फ से संबंधित, और टी होता क्या है, वह समतल भूमि जहां से पहला शॉट लगाया जाता है उसी को हम लोग टी कहते हैं। गोल्फ की अगर बात करते हैं तो गोल्फ से याद रखिएगा कि आधुनिक गोल्फ का जो खेल है वो सर्वप्रथम स्कॉटलैंड में शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 91। क्वेश्चन नंबर 91 कह रहा है उलन बटोर निम्न में से किस देश की राजधानी है? तो ये जो है वो मंगोलिया की राजधानी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B Mongolia. Question number 92 कह रहा है हाल ही में पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का निधन हो गया, वह भारत के कौन से राष्ट्रपति थे? तो वह भारत के तेरहवें राष्ट्रपति थे और उनका जो टेन्योर था वो था 2012 से लेकर 2017 और उन्हें 2019 में भारत के सर्वोच्च नागरिक भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तेरहवां। अभी जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है रामनाथ कोविंद, जो कि चौदहवें राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 93 कह रहा है राष्ट्रीय सुदूर संवेदन संस्थान यानी national remote sensing institute centre कहाँ स्थित है? तो ये तेलंगाना हैदराबाद में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number D Hyderabad. Hyderabad से और याद रखिएगा centre for DNA fingerprinting और कोशिकीय तथा आणविक जीव विज्ञान केंद्र भी हैदराबाद में स्थित है। अगर हम और ऑप्शंस की बात करते हैं तो देहरादून से याद रखिएगा भारतीय पेट्रोलियम संस्थान, केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान। और अगर हम बात बेंगलुरु की करते हैं तो बेंगलुरु से याद रखिएगा रमन अनुसंधान संस्थान, पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र, भारतीय खगोल संस्थान। अहमदाबाद की बात करते हैं तो अहमदाबाद से याद रखिएगा कपड़ा उद्योग अनुसंधान संस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 94। क्वेश्चन नंबर 94 कह रहा है शॉर्ट स्टोरी निम्न में से किस प्रसिद्ध व्यक्ति की रचना है? तो अगर हम बात करते हैं शॉर्ट स्टोरी की तो शॉर्ट स्टोरी हो गया गोरा, गीतांजलि, ये सब रविन्द्रनाथ टैगोर की प्रसिद्ध पुस्तकें हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number B Rabindranath Tagore. Next question हमारा क्वेश्चन नंबर 95, मातृ मृत्यु दर यानी मैटरनल मोर्टेलिटी रेट क्या होती है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रति एक लाख जीवित जन्मों पर माताओं की मृत्यु की संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 96, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प 2011 की जनगणना के आधार पर सर्वाधिक लिंगानुपात वाले राज्यों का अवरोही क्रम है? तो देखिए ऊपर से अगर हम लोग पांच राज्यों की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा है केरल, उसके बाद है तमिलनाडु, फिर आंध्र प्रदेश, फिर मणिपुर, फिर छत्तीसगढ़। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number B Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Manipur और छत्तीसगढ़। अगर हम बात करते हैं न्यूनतम की तो न्यूनतम है हरियाणा में।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 97। क्वेश्चन नंबर 97 कह रहे हैं गिल्ट एज मार्केट निम्न में से किसके व्यापार से संबंधित है? तो यह सरकारी प्रतिभूतियों के व्यापार से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सरकारी प्रतिभूतियां। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 98। क्वेश्चन नंबर 98 कह रहा है गुलाबी क्रांति किसके उत्पादन से संबंधित है? तो गुलाबी क्रांति का जो संबंध है वो झींगा मछली, प्याज और औषधि तीनों से है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा एक, दो और तीन। अगर हम बात करते हैं टमाटर की, तो टमाटर का संबंध जो है वो लाल क्रांति से है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 99। क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है भारत के सकल घरेलू उत्पाद में अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र का सर्वाधिक योगदान है? तो सर्वाधिक योगदान जो है वो तृतीयक क्षेत्र का है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तृतीयक क्षेत्र। तृतीयक क्षेत्र से याद रखिएगा इसको सेवा क्षेत्र के भी नाम से जाना जाता है और इसके अंतर्गत व्यापार, परिवहन, संचार, बैंकिंग, बीमा, शिक्षा, पर्यटन, चिकित्सा, ये सारी चीज़ें शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 100, इनसाइडर ट्रेडिंग का संबंध किससे है? तो इनसाइडर ट्रेडिंग का संबंध शेयर बाजार से है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, शेयर बाजार। इनसाइडर ट्रेडिंग होता क्या है? तो इनसाइड जब कोई कंपनी के गोपनीय सूचनाएं रखने वाली जो व्यक्ति होते हैं वो शेयरों का कर विक्रय करता है तो उसी को हम लोग इनसाइडर ट्रेडिंग कहते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ आप लोगों का मार्क्स कितना आ रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.